क्या कराया है क्या कराएंगे कि नीतियों को लेकर जनता के बीच जाएंगे अब होगी गाओं की विकास की बात देखते रहे गाओं की बात मुख्याजी के साथ सुस्क्राइब करें एवन न्यूज इंडिया हर खबर सच्चाई के साथ सब्सक्राबे अब रैस्ट सक्राइब करिए विकास कारें राइख हंब और अभी व कंजहरे है इस सबसे पहले तो आपका सुनाम जाना चारें हो सबसे पहले तुम्हें एद मिलादुन नभी की छेत्र वासियों को दीपा वली की भाईया दूज की मुभारक बात देना चाहता हूं मैं समझता हूं विकास की जहां बात आप लोगों के सामने आपके चैनल के माध्यम से पहुचाना चाहता हूं छेत्र के लोगों को काम तुम मैं कह सकता हूं कि सो के सबसे बड़ा काम सी सी रोड जो हम लोग नई बसती से स्टेशन की दरब निकल के जाते हैं लगबच साड़ तीन सो चार सो मीटर का है वो पास छे मीटर लगबच चोड़ा वो बीस सो साल से ऐसी पड़ा हूँ अधा गड़ों में पबलिक निकलती थी और उस काम को हम लोग उने बहुत खू अब बहुत बाथ के सैदमें पूरम में एक बहुत बड़ा सी सी काराय लगबच वो भी द्हाइज सो मीटर की आसपास वो भी बहुत बीसियो साल से गड़ों में था उसको भी हमने सी सी में ही बना दिया यह ऐसे कही काम हमने कर आपि बोलते हैं जिसको वहां भी हमने से quality में और नई बस्ती में तीज से लेके 32 खरंजे डलाए हम लोगों ने पुरानी बस्ती में भी हमने 57 खरंजे डलाए CCA भी डलाई ही मैं आपको बता चुका समुदाय सुचाले भी बनवाया और साहर जी में यो सुचाले होते हैं नाभारतियों के लिए सुचाले हमने 200 के आसफास बुवी बन भाए बाकी काम कराने की बात तो ये कि हम लोग खुद अपना काम समझ के ये बस्ती के अंदर कराते हैं ग्राम प्रधान पती राफीक अहमद वालिम ने बताया कि उन्होंने ग्राम पंचयत में कई सिसी रोट का निर्मार कराया है और सारविने के स्थानों पर प्रकास हेतु कई लाइटे लगवाने का भी सरानियक कार किया है इतना ही नहीं सिक्षा को बढ़ावा देने के लिए ग्राम प्रधान पती रफीक अहमद वालिम ने गाउं में सरकार द्वारा बनाए गए राजकिया हाई स्कूल में भी अपनी जीब से लगभग सवालाख रुपे खर्च कर बच्चों के भविशी को सुधारने के लिए काफी सयोग किया है प्रदान जी आप क्या जो राजकिया हाई स्कूल बना है इसके मांदें से बना है सदात में मेरा सहीह यह था कि भूठाइब का बढलना आप क्या पढला Pixar जो भी सौ सवा सो ट्रालियां पढ़ी हम लोगोंने अपने निजी पैसे से डलाया इसमें और गाउं का भी बहुत सा योग रहा पानी रोगना है नालों की मलब ऐसी चीज़ उन्होंने बनाई नालों में कि अपने आप पानी रुग गया और खाम होता रहा यहाँ पर लगव हो जाएगा तो हमारी जो बाहर पढ़ने जाते हैं बच्चे तो वो यहीं पढ़ेंगे तो जहाता बढ़िया और गाव का इसमें बढ़िया भविस्वी रहेगा क्योंकि अगर सिक्षा है तो सब कुछ है जो खर्चा आया है वो मैंने अपना निजी खर्चा किया कोई गिर अगर हम नहीं करते तो हो सकता है काम होने से रुख जाता ठेकिदार राजी नहीं हो जाता तो मैं समझता हूं कि सिक्षा है तो बहुत कुछ है बाहर बच्चिया है बच्चे पढ़ने नहीं जाएंगे इसलिए गौम ही पढ़ेंगे तो एक बहुत बड़ा ही हमारे लिए बहुत बड़ा एक काम है हम अपने आपको बहुत बड़ा काम समझते हैं तो उमीद है कि आगे चलके सरकार हमारा इस बात पर ध्यान देगी कि इंटर कालीज भी बनवाए यहां पर और अब गाउं से होकर निकले पीड़ावलूडी के खसता हाल रास्ते को सही करवाने के लगातार शासन से मांग करें उन्हें पताया कि रास्ता सही कराने का शासन पर मिल चुका है आपके छित्र में सबसे जादा किस चीज की आवज सकता है हमारे सबसे बड़ी समस्या तो एक हमारा मैं डोड है पी डेवलूडी में जो आता है घुट अंहें लोग निमार मंतरी जी को भी लेटर लिखके दिए थेखायक को भी लिखके दिया है उन्हों दियुक्र यह इन्हों को कराएंगे लेट की बहुत-बड़ी समस्या थी हमारे गवों में तो और इना मृ लेट की पी समस्या आ किसान को भी बहुत बढ़ी आ हैं यह सब योजना है सरकार की बढ़िया है गराम प्रधान ने महिलाववजूर्वों का धियान रखते हुए ग्राम पंचायद के विभिन प्रकार की पेंशनों का लाभ फिलवाने का काम किया है साथ ही उनके द्वारा लगवाग 200 से अधिक लोगों की आँखों पर आपरेशन कराने का विसरा नियकार किया है एसी के चलते गाउं की जनतर ग्राम प्रधान बनके पती रफीक एहमद वालिम से काफी खुश नजर आ रही है और दोबारा प्रधान बनने के लिए उनके सरेश्ट दूआय देए है मेरा नाम कौसर अली है कौन सा गाउं है यह टांडा साधात है आप जिस रास्ते पर ख़ड़े हुए हैं यह प्रधान जी रफीक एहमद की माद्यम से पढ़ाए यह लगवाग 500 मीटर है इससे पहले यहां पर बहुत ही कीचड़ रहा करती थी निकलना दुश्वार था लोग गिरते पढ़ते चलते थे बहुत ज़्यादा ही रास्ता खराद था यहां पर यही रास्ता से हुआ है और भी गलिया हुए यहां पर पूरा गाउं बहुत गल हमारे परदा जी है बहुत अच्छे काम करें करें आगे चुनाओ लड़े और हम लोग पर दान जी साथ को ही चुनाओ लड़ाएंगे तो क्या लगए आपको परदान जी साफ बहुत बेहतराब्मी है और यही जीतेंगे अपको पेंशन मिलती है हाँ दो साल से प्रदान जी का रफीक से दो साल जी मिलती से पहले प्रदान रहे उनों नहीं है आपको कोई दिक्त किसी तरह की कोई दिक्त ना है तो क्या साल कि दॉबारा बनेगे लएदाइंगे अंवरी आपको फिंसे ल साल से मिल लगी पहले नहीं सब्सक्राइब नहीं किताब है तो क्या लग रहा है आपके दोबारा बनेंगे और अल्लाइब दौाइं है और दौा पिर्दान बढ़ा हुआ है और उनकी पतनी लगब क्या नाम है यासमी जाब यहां की पिर्दान है और आपको मालना विकास नहीं हुआ है जी बहुत बढ़ी बिकास हुआ है तो समस्य ना करा पाए हो और आप लोगों निकाहा हूँ प्रधान पती रफीक अहमद वालिम ने बताया कि उनकी ग्राम पंचैत में वाटर ट्रैंक भी स्विक्रित हो चुका है साथी उनने कहा कि अगर गाउं की जनता उन्हें दुबारा प्रधान बनाती है तो वाट ग्राम पंचैत में बच्चों की खिलने के लिए खेल का मैदान बनवाएंगे और एक बड़ा अस्पताल बनवाने के लिए शासों से मांग करेंगे आपके गाउं में कितने लोगों परकार की फेस्नों से लावान बित हैं और आपके रहारा कितने लोगों को लावान बित कराएंगे देखिए मैं समझता हूं जहां तक 2015 पच्चे दिसंबर से हम लोगों ने सपद ली ती उस से पहले हमारे गाउमे अगर हम 10 साल का भी रिकार्ड देखते हैं तो कुल मिलाके 10 साल में 10 खरंजे कराएंगे लोगों ने जो भी प्रदान रहे और विद्वा पेलसे ना 28 ती उस बिद्वा पेलसे ने आज की टेम में 98 हो चुकी हैं लगबग हम लोगों ने 70 पेलसे ने बनवा दी बिद्वा जो गरीब हैं साड़ साला हमारे यहां पर 32 ती जो आज हमने 147 बनवा दी 115 पेलसे हम लोगों ने अपने लावारतियों को फाइदा पहुचाया है यह हमारा है आपने अब तक कुल कितना पैसा भी कासकारियें पर खर्च किया है देखिए कुल मिलाके अगर यह हम देखते हैं तो यह हमारा सही तो सच भी बता पाएंगे मगर हम लोगों को भी आडिया है कि 80-90 लाग रुपे तक हमने अपने वहां में खर्च कर चुके होंगे आपके कि चन संख्या किपने हैं हमारी कि चन संक्या दोहजार 11 के अगर सर्वे देखते हैं तो 57 थी आज की देखते हैं तो 12,000 के आसपास पहुंच चुकी है को दोना महमारी की चलते हैं जनता को सुरच्च्छ रखने के लिए आपके द्वारा क्या क्या वपाय कराएं गया है घि सर्च लाजर भी किराया, जगा-जगा हमें, घृषब में गरों में भी किराया, हमारे पास यह भी एज़ भार के मजदूर लोग आत एंसे इज़ पर किराया, समय 먹ारी रहती है, गोल का चुना चुना ऑगसे वो भी बनाके, तुकंदारों के सामने, हम लोगु ने भूब हका किया आने वाले चुनाओं में आप जंता से क्या उमीद रखते हैं नहीं देखिए जंता मालिक होती है और अगर जंता मौका देती है दुबारा से हम लोग को चुदने का तो मुझे उमीद है कि जैसे हमारा कस्वा सेतल टोनेरिया है मैं कोशिस करता हूँ मेरा एक ऐसा मानना है कि मैं अपने टान्डा सधात को टैंटरिया में बदलना चाहता हूँ टैंड़ा नाम तो नहीं देना चाहता मगे टैंड़ाय ज्यसा दिखाने की कुशिस पूरी करूँआ से और उमीद और किरा सकता हूं मैं कोई ऐसा भी करना चाहरा थे लेकिन करना से तो ते में यह झाल सकता कि जो मैं भी कराना चाहरा था और ना करा पएंग violation कि मैं जहां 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 गर जहала जो शोची ऑख दो की और पिर शासने मेरे साथ दिया अधिकारियों ने साथ दिया काम तो मैं करा चुका हूं मंगर अभी काम बहुत रह गया मैंने आपको कहा 50-60% में काम करा चुका हूं क्योंकि अभी तक हम खरंजे भर पाए अब सीची उपे चलने हैं हो सकता है आने वालत समय का अगर मौका मिलता है तो समय सीची सरकार करा दे पैसे का बजड़ दें की तो काम कराते रहंगे भरपूर इमांदारी से काम कराते हैं सरकार का 100% पैसा आता है 100% की कोशिद करते हैं लगाने की बाकी कुछ और बाते मैं अपनी दरब से आपको बताना चाहरा था अगर आप इजाज़त दें तो बता सकते हूं जैसे कि उपस्वास केंदर हमारे यहां पर टांडे के नाम से 2009-10 में आया था तो जो भी पिर्धान रहे उस चम 2009-10 में उन लोगों ने जगा ना देने के कारण सेतल में पहुचा दिया गया और वो लोग उच्छालते हम लोगों पे हैं कि पिर्धा रफिक एमन ने पती रफिक एमन ने वहां पर पहुचा दिया उन लोगों को यह नहीं पता कि 2009-10 में रफिक की मिसिज पिर्धान थी या किसी और की मिसिज पिर्धान थी वह यह भूले हुए हैं मैं आपके चैनल के माध्यम से बताना चाहता हूं कि वह मैं सीयो मुसाब का लेट लाके मैंने लोगों को बारसब भी कराया चिपकाया भी जगा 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 वो भी पढ़ना नहीं समझते अच्छा और कुल मिलाके जैसे की लैटे हम लोगों ने बड़ी जो छे लैटे पाच लैटे लगती हैं तो वो छे लैटे लगी थी एक और लैट हमने चल लगी तार खराब होने के कारण भी लैट बढ़िया चलाता है तो उसका भी सायोग रहता है बाकी तो रासनगाट की आपकी समस्या गाओं में आप अगर चर्चा करें तो हो सकता है लोगों ने जो अनाज पहली बार उन लोगों को मिला तो उन्होंने परसाथ के टैप है या नियाज के टैप पे हम लोग बोलते हैं उसमें अनुने बाट आप कि हम लोगों को 20-20 साल में जो नहीं मिला वो हमें चार साल में मिल गया और गरीब हों के लिए 90% जो गरीवात एँ उनके लिए ही यह हमने सायोग है अपने अपने गाओं में हमरें मिशन सक्ती के त तोड़ लग भाई ये उसमें एहल प्लाइन नंबर दीजिए मुखमंद्री मानी मुखमंद्री का नंबर दीजिए हलका इंचारज का नंबर दीजिए तो हमने वो काम किया जगा जगा लगाए इसलिए कि नारी शक्ती को तोड़ा साथ जो लोग परिशान करते हैं वो उसको परिशान ना करें और उसको अगर फोन की जुरूरे तो वो हमारे पास में बाद में आए पहले वो अपना कटोड़ देखके उस पर ही नंबर मिलनागा और फोन लगाए थाने को लगाए या लेकबल को लगाए मुखमंदर जी को लगाए जानी बहुत बहुत शुक्रिया हमारे चैनल को जो आपने किल्टी सब्सक्राइब है शुक्रिया जी आपको